नमस्कार, आप देख रहे हैं Dainik Bhaskar Uttarakhand U P. मैं हूं आपके साथ Akansha Thapa. आइए डालते हैं एक नजर उत्तराखंड और U P की खबरों पर। आज की बड़ी खबर, लोकसभा के महासचिव का पद ग्रहण करेंगे उत्तराखंड के पूर्व सीएस उत्पल कुमार। उत्तराखंड के पूर्व मुख्य सचिव उत्पल कुमार सिंह 1 दिसंबर को लोकसभा के महासचिव का पद ग्रहण करेंगे। वह वर्तमान महासचिव स्नेहलता श्रीवास्तव का स्थान लेंगे, जो सोमवार को सेवानिवृत्त हो रही हैं। पूर्व मुख्य सचिव उत्पल कुमार सिंह की छवि एक कर्तव्यनिष्ठ अधिकारी की रही है। उनकी देखरेख में ही केदारनाथ धाम के पुनर्निर्माण और ऑल वेदर रोड का कार्य परवान चढ़ा। बाहरी श्रद्धालुओं की नो एंट्री, सीमित संख्या में स्थानीयों ने लगाई आस्था की डुबकी। हरिद्वार में कार्तिक पूर्णिमा स्नान पर रोक के चलते हर की पैड़ी के गंगा घाटों पर ज्यादा रौनक नजर नहीं आई। यहाँ कुछ स्थानीय श्रद्धालु ही नजर आए। दरअसल हर साल धर्मनगरी में कार्तिक पूर्णिमा पर बाहर से बड़ी तादाद में श्रद्धालु पहुंचते थे, लेकिन इस बार कोरोना वायरस के बढ़ते संक्रमण को देखते हुए जिले की सीमाओं को सील कर दिया गया था, जिससे बाहरी राज्यों के श्रद्धालु यहां प्रवेश न कर पाए। इससे पहले रविवार को कई वाहनों को सीमा से वापस लौटा दिया गया। सूर्यधार झील को लेकर उत्तराखंड क्रांति दल ने उठाए सवाल। दल का आरोप है कि झील को लेकर तमाम नियम कायदे ताक पर रख दिए गए हैं। इसके साथ ही दल ने सरकार को ये भी चेतावनी दी है कि अगर बांध निर्माण से आसपास के गांव वालों को सिंचाई, जमीन और रोजगार का लाभ नहीं मिला तो कार्यकर्ता सड़कों पर उतर आंदोलन करेंगे। अल्मोड़ा जिले में गड्ढे में गिरी बोलेरो, हादसे में दो की दर्दनाक मौत, एक की हालत गंभीर। अल्मोड़ा जिले में संगरौली से जैंती जा रही बोलेरो गड्ढे में जा गिरी। हादसे में दो लोगों की मौत हो गई, जबकि एक को गंभीर हालत में हल्द्वानी रेफर कर दिया गया है। हादसा तहसील मुख्यालय के करीब 10 किलोमीटर दूर बीती मध्यरात्रि को हुआ। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष का उत्तराखंड दौरा अब 4 से। भाजपा के राष्ट्रीय महामंत्री एवं उत्तराखंड प्रभारी दुष्यंत कुमार गौतम ने बताया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष नड्डा 4 दिसंबर को हरिद्वार पहुंचेंगे और वहां संतों से मुलाकात करेंगे। 5 से 7 दिसंबर तक वह देहरादून में 14 संगठनात्मक बैठकों व कार्यक्रमों में भाग लेंगे। आज के बुलेटिन में बस इतना ही। मैं Akansha Thapa अब आपसे विदा लेती हूँ। जाने से पहले याद रखें, हमारे देश में करीब 60 करोड़ लोग पानी की गंभीर किल्लत का सामना कर रहे हैं। ऐसे में पानी की एक बूंद भी इन लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इसलिए पानी की एक बूंद को भी ज़ाया व्यर्थ ना करें। तब तक के लिए देखते रहिए Dainik Bhaskar Uttarakhand U P. धन्यवाद।